सद्कुरू नमस्ते सद्कुरू ब्रह्मांडिय इच्छा क्या है और स्वतंतर इच्छा क्या है जिसे ब्रह्मांडिय इच्छा कहा जाता है वो उस तरह की इच्छा नहीं है जिसे आप इंसानी इच्छा या अपने मन की इच्छा के रूप में जानते हैं उसका एक खास पैटर्न है, एक खास गुण है ब्रमांडिय सत्ता में एक खास चेतनता और अपना एक जुकाव होता है वो हमेशा मौजूद होती है ये ब्रमांडिय इच्छा है कि इससमें आपका और मेरा अस्तित्व है मगर अभी आपने सत्त्तंग में आने का फैसला किया है, आपकी इच्छा है है कि नहीं? तो ब्रमांडिय इच्छा किसी फैसले की तरह नहीं होती वो बस मौजूद है ब्रमांडिय इच्छा के कारण आप और मैं इस रूप में है ब्रमांडिय इच्छा के कारण पृत्वी सूरज के चारों और घूम रही है ये इनसानी विचारों की तरह नहीं है ये बस प्रकृती का गुन है पानी उपर से नीचे की तरफ बहता है उसे जैसे चाहे रोकने की कोशिश कीजिए ऐसा लगता है कि उसकी अपनी इच्छा है मगर वो कोई इच्छा नहीं है वो गुरुत्वा करशन के नियमों के अनुसार बह रहा है तो ब्रमांडिय इच्छा गुरुत्वा करशन बल और बाकी कई चीजों की तरह है वो बस हमेशा मौजूद रहती है वो सिर्फ उस तरह काम करती है क्योंकि जीवन की रूप रेखा ही ब्रमांडिय इच्छा पर आधारित है मगर आज आप कुछ करने का फैसला करते हैं तो ये निश्यत रूप से आपकी इच्छा है ब्रमांडिय इच्छा की इसमें कोई भूमिका नहीं है मगर आप अपनी इच्छा को हकीकत में बदलने के लिए ब्रमांडिय शक्ति का लाब उठा सकते हैं अभी गुरुत्वा कर्शन बल काम कर रहा है उसका लाब उठा कर मैं यहां बैठा हूँ नहीं तो मैं यहां वहां तैर रहा होता मुझे यहां ठहरने के लिए एक सहारे की जरुरत होती गुरुत्वा कर्शन के कारण मैं यहां बैठने का अनंद ले रहा हूँ इसी गुरुत्वा कर्शन का इस्तमाल करके मैं नाच भी सकता हूँ वो मेरी इच्छा है बैठना मेरी इच्छा है, नाचना मेरी इच्छा है अगर मैं चाहूं तो नीचे कूद सकता हूं, वो भी मेरी इच्छा है मगर ये सब चीजें गुरुत्वा कर्शन के बिना नहीं हो सकती इसे समझने के लिए शायद ये सबसे नज़्दी की उपमा है तो ब्रह्मांडिय इच्छा हमेशा सक्रिय रहती है हम अपने जीवन के हर पल में इसका आनंद ले रहे हैं या कभी-कभी उसे जहेल रहे हैं गुरुत्वा कर्शन आपको नचा सकता है, वो आपको गिरा भी सकता है अगर आप इसके साथ तालमेल में नहीं है यहीं आपकी इच्छा की भुमिका आती है आपकी इच्छा फैसला करती है और वो ब्रह्मांडिय इच्छा का लाब उठा सकती है उसके बिना आपकी इच्छा का अस्तित्व ही नहीं होगा यह ब्रह्मांडिय इच्छा है कि आपकी एक इच्छा होनी चाहिए मगर अपने जीवन में अपनी इच्छा के माध्यम से त्रिप्ति लाने की कोशिश ना करें क्योंकि आपकी इच्छा अकसर एक विचार से मजबूत होती है और आपका विचार मूल रूप से इकठा की हुई चीज है आपने अपना विचार अपने आसपा से एकठा किया है आपने जो जानकारियां एकठा की हैं आप उन्हें अनेक तरीकों से घुमा घुमा कर उनमें फेर बदल कर रहे हैं अपनी इच्छा शक्ती से कुछ करना सिर्फ छोटे मोटे लक्षियों के लिए ठीक है आज सुबह अगर आप पांच बज़े उठना चाहते हैं तो आपकी इच्छा शक्ती काम करेगी या अलाम घड़ी की शक्ती अगर अलाम बचता भी है तो भी बिस्तर से निकलने के लिए आपको एक इच्छा शक्ती की जरूरत होगी अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके काम बन सकते हैं मगर आखिर में आपका चेहरा लटका हुआ होगा इसे इच्छा शक्ती से करने की बजाए भक्ती से कीजिए प्रेम से कीजिए अब मुझे पांच बजे उटना है क्योंकि कुछ ऐसा है जो मैं वाकई करना चाहता हूँ ऐसा नहीं कि मुझे ये करना पड़ेगा मेरे जीवन में ऐसा कुछ भी नहीं है जो करना पड़ेगा मेरे जीवन में सब ऐसी चीज़े हैं जो मैं करना चाहता हूँ तो अगर एलाम पांच बजे का लगा हो, तो मैं साड़े चार बजे ही उठ जाता हूँ, क्योंकि मैं ये करना चाहता हूँ अगर आप अपने जीवन को ऐसे चलाते हैं कि मुझे ये करना ही है, तो ये इच्छा शक्ती है चाहे जो हो जाए मुझे ये करना ही है, करना ही है, शायद आप उसे कर लेंगे, मगर आपका चेहरा लटका हुआ होगा, दुखी चेहरा होगा, सब कुछ हुआ, पर आखिर में आपका चेहरा लटका हुआ है, तो जो चाहिए था वो नहीं मिला है न, ये सब करने का लक्ष आ आप पहले ही चूग गए हैं, क्योंकि आपने उसका आनन नहीं लिया, आपको संतुष्टी नहीं मिली, फिर फाइदा क्या है? तो अपने जीवन को इच्छा शक्ती से चलाने की कोशिश करने की कोई जरुवत नहीं है, कभी कभार छोटी मोटी चीज हैं, कई बार जब आपक चेहरा बन जाएंगे, पेट में छाले, जोले में काम्याबी, चेहरा इतना लटका हुआ कि कोई देखना न चाहे, या आपकी टुड़ी हैदराबाद की सडकों से रगड़ खा रही होगी, यह अच्छा नहीं है, क्योंकि मेरे पास तो दाड़ी है, आप क्या करेंगे?